दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी अपने प्रत्याशियों की सूचियां जारी कर चुकी है। कांग्रेस ने जहां दो सूचियों में 32 कैंडिडेट्स के नाम अनाउंस किए हैं, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी सड़सठ अपने लड़ाके मैदान में उतार चुकी है। जंग में यानी कि चुनाव के अंदर ये लड़ाके भाजपा या कांग्रेस के कितने सफल होंगे ये तो पता चलेगा 8 अक्टूबर को, लेकिन चर्चाएं शुरू हैं। चर्चाएं जिन नेताओं को टिकट मिला है, जो पॉलिटिकल पार्टी से टिकट लेने में कामयाब हुए हैं, उनकी टिकट लेने के बाद में वहां स्थिति क्या है, किन हालात में टिकट मिला, इसको लेकर बहुत मंथन है। और आपके साथ इस वीडियो में मैं बात करूंगा दक्षिण हरियाणा की एक प्रमुख विधानसभा सीट, और मैं आपको बताऊं तो पूरे हरियाणा की सबसे बड़ी विधानसभा सीट, सबसे बड़ी विधानसभा सीट मतदाताओं के लिहाज से, और वो विधानसभा सीट है बादशाहपुर। बादशाहपुर विधानसभा सीट जहां पर लगभग पांच लाख से ज्यादा वोट हैं। पूरे हरियाणा के अंदर अगर मैं कहूं तो सबसे बड़ी विधानसभा सीट बादशाहपुर है। बादशाहपुर की विधानसभा सीट को लेकर भारतीय जनता पार्टी में बहुत पेच थे, यानी कि भाजपा के अंदर इतने पेच उलझे हुए थे कि जिसको सुलझाने में जो उनकी छोटी टोली की बैठकें होती हैं भाजपा वालों की, उस छोटी टोली की बैठक के अंदर कई घंटों तक तो बादशाहपुर ही छाया रहा। चाहे वो केंद्रीय राज्य मंत्री से लेकर के और केंद्रीय चुनाव समिति की सदस्य तक, सभी ने बादशाहपुर के नाम को बड़ी जोर शोर से उछाला और ये कहा कि पार्टी के नेता अगर इस प्रकार के बयान देंगे और फिर पार्टी आला कमान उनको अगर विचार करेगा उनकी टिकट पर, तो उसका संदेश ठीक नहीं जाएगा। लेकिन राजनीति के अंदर प्रेशर पॉलिटिक्स का एक अपना महत्व है। जो लोग राजनीति में प्रेशर बनाना जानते हैं उनको पता है कि किस प्रकार से अपनी बात मनवानी है, और pressure politics Rao Narbir Singh बड़े अच्छे से जानते हैं। rao narbir singh खांटी नेता हैं, दादा पिता राजनीति में रहे हैं। और अगर rao narbir singh का मैं आपको बताऊं तो लगभग साढ़े चार दशक से 45 साल का उनका राजनीतिक करियर है। 1980 के दशक में राजनीति शुरू की थी rao narbir singh ने। उनकी प्रेशर पॉलिटिक्स इस बार कैसी थी, उस पर आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊं कि उन्नीस सौ सत्तासी में पहली बार rao narbir singh विधायक बने थे ताऊ देवीलाल की पार्टी के टिकट पर, क्योंकि उस समय पार्टी का नाम था लोकदल बी, लोकदल बहुगुणा। लोकदल बी के सिंबल पर चुनाव जीत करके विधानसभा में पहुंचे थे rao narbir singh. Rao narbir singh के विधायक बनने के बाद उनको बनाया गया था हाउसिंग बोर्ड का chairman. Subhash Katyal housing board के मंत्री हुआ करते थे और rao narbir singh housing board के चेयरमैन हुआ करते थे 89 के शुरुआत तक।
उसके बाद में rao narbir singh को चौधरी देवीलाल की वजारत में वजीर भी बनाया गया, मंत्री भी बने वो। और जब चौधरी देवीलाल की पार्टी में भगदड़ मचने की बात शुरू हुई, चौधरी देवीलाल के उप प्रधानमंत्री बनने के बाद जब वहां पर विधायकों का प्रेशर शुरू हुआ, तो एक प्रेशर बनाने वाले उस समय के सबसे युवा विधायकों में जो शामिल थे वो rao narbir singh भी शामिल थे। rao narbir singh चौधरी देवीलाल की पार्टी को छोड़ करके उनसे किनारा कर गए, साइड छोड़ दिया उनको। उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में rao narbir singh पिछड़ गए। उन्नीस सौ छियानवे में rao narbir singh फिर विधायक बन गए और अब की बार विधायक बने वो चौधरी बंसीलाल की पार्टी से, हरियाणा विकास पार्टी से। हरियाणा विकास पार्टी से विधायक बनने के बाद rao narbir singh मंत्री वजीर वहां भी बने। चौधरी बंसीलाल ने भी मंत्री बनाया rao narbir singh को। लेकिन जो प्रेशर पॉलिटिक्स थी rao narbir singh को यहां भी जारी रही। चौधरी बंसीलाल की सरकार को गिराने में, चौधरी बंसीलाल की सरकार को धराशायी करने में जिन नेताओं का, विधायकों का नाम था, उसके अंदर भी rao narbir singh अव्वल नंबर पे थे, यानी कि प्रेशर पॉलिटिक्स जारी थी। उन्नीस सौ छियानवे के अंदर वो सरकार बनी और सरकार गिरी। सरकार गिरने के बाद में rao narbir singh फिर धीरे धीरे कई पार्टियों का सफर करते हुए हरियाणा जनहित कांग्रेस भी और तमाम पार्टियों में भी रहे और उसके बाद वो पहुंच गए भारतीय जनता पार्टी में। दो हज़ार चौदह में rao narbir singh को भारतीय जनता पार्टी का टिकट मिला था विधानसभा का, बादशाहपुर का। विधायक बने, वजीर बने, सिर सरकार के अंदर मनोहर सरकार में भी वजीर थे, यानी कि तीनों बार विधायक और तीनों बार मंत्री। प्रेशर पॉलिटिक्स तब भी जारी थी। rao narbir singh का जो प्रेशर बनाने का जो अंदाज था वो तब भी जारी था और भारतीय जनता पार्टी ने उस प्रेशर पॉलिटिक्स का उसको, यानी कि rao narbir singh जी को भी परिणाम भी दिया और अंजाम ये हुआ कि दो हज़ार उन्नीस के विधानसभा चुनाव में rao narbir singh को भारतीय जनता पार्टी का टिकट नहीं मिला। भाजपा की सरकार बनी। पाँच साल तक rao narbir singh कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी खुशी कभी गम, कभी तेरा कभी मेरा, ये सब करते हुए टिके रहे भारतीय जनता पार्टी में ही। तमाम उनके आप भाषण देख सकते हैं, तमाम उनकी क्लिप वायरल हैं, जिसके अंदर वो ये भी कह रहे थे कि होडल से लेकर अटेली तक एक भी सीट नहीं आएगी, जिसके अंदर वो कहते थे कि चुनाव तो मुझे लड़ना है, कभी वो कांग्रेस की बात करते थे, कभी बिना कांग्रेस की बात करते थे, यानी कि ये सारे प्रेशर पॉलिटिक्स थी। और जब भारतीय जनता पार्टी की जब टिकट वितरण के लिए बैठकों के दौर शुरू हुए भारतीय जनता पार्टी के, तो पहली ही बैठक में सुधा यादव, जो पूर्व सांसद हैं और इसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की सदस्य भी हैं, सुधा यादव ने बैठक के अंदर कहा कि rao narbir singh का जो प्रेशर बनाने का अंदाज है वो ठीक नहीं है। शिकायत की गई। rao inderjit singh का साथ भी मिला और कई और नेताओं का भी साथ मिला। लगा तो यूं था कि जैसे वो प्रेशर rao narbir singh बना रहे थे वो काम नहीं करेगा, लेकिन जो आंख दिखाने वाला अंदाज था rao narbir singh का जारी था।
बात चल पड़ी एकाएक कि rao narbir singh की कांग्रेस के नेताओं के साथ बैठक चल होने सकती है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपक बावरिया के संपर्क में हैं। डैमेज कंट्रोल में जुटी भारतीय जनता पार्टी ने तुरंत आनन फानन में जवाहर यादव का मैसेज आया Facebook पर। उन्होंने Social मीडिया पर लिखा कि पार्टी आला कमान ने चुनाव के लिए ना कर दिया है और इधर अमित शाह के यहाँ पहुंच गए rao narbir singh, ले जाया गया गया उनको अमित शाह के दरबार में। अमित शाह के दरबार से जब rao narbir singh वापस निकले तो उनके चेहरे की खुशी और आंखों की चमक कुछ बयां कर रही थी। यानी कि जो आंखें दिखा रहे थे वो अमित शाह से मिल करके आंखों में खुशी की चमक लेकर आए, घर में आतिशबाजी हुई, आंख दिखाना काम आ गया। भाजपा की जो सूची जारी हुई सड़सठ सदस्यीय, उसके अंदर बादशाहपुर से rao narbir singh को टिकट मिल गया। सुधा यादव की नाराजगी दरकिनार, rao inderjit singh की नाराजगी दरकिनार, जवाहर यादव की नाराजगी दरकिनार, मनीष यादव की नाराजगी दरकिनार, मतलब तमाम नेताओं को दरकिनार करके rao narbir singh टिकट लेकर के आ गए। अब क्या, अब चुनाव शुरू हो जाएगा। अब बात तो राजनीति के अंदर दोस्तों हमेशा हुआ करती है, जो मैं आपसे कह रहा था, प्रेशर पॉलिटिक्स और आंख दिखाना। इसके बाद अगला जो टाइम आता वो आता है आंख मिलाने का। rao narbir singh आंख दिखाकर टिकट लेने में तो कामयाब हो गए, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी की टिकट चाह रहे थे आधा दर्जन के आसपास लोग, उनसे आंख कैसे मिला पाएंगे? जो rao narbir singh पूरे अपने लगभग पिछले पाँच छः महीने से तमाम Social मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, तमाम Social मीडिया और मीडिया के इंटरव्यूज़ में, तमाम राजनीतिक मंच जो उनके अपने मंच सजाए जाते थे उनसे rao narbir singh भारतीय जनता पार्टी को घेरते रहे, तो अब भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं या नेता हैं कितना सहयोग देंगे? इसलिए मैंने आपसे कहा कि आंख दिखाने वाला अंदाज टिकट दिलाने में तो कामयाब हो गया, लेकिन वो आंख दिखाने वाला अंदाज क्या पार्टी के बाकी टिकटार्थियों और कार्यकर्ताओं पर भी चलेगा? और सबसे बड़ा सवाल ये है कि भारतीय जनता पार्टी का जो टिकट की इच्छा रखने वाले लोग थे, मनीष यादव का चुनाव याद होगा आपको, जो राजनीति में रुचि रखते हैं उनको 2019 के चुनाव की जरूर याद होगी। राजनीति में रुचि रखने वाले लोग ये बताते हैं कि मनीष यादव के साथ भीतरघात बड़ी जबरदस्त वाली हुई थी, जिसके चलते वो लगभग 10,000 वोटों से पिछड़ गए थे पिछले चुनाव में। और इस चुनाव में जब rao narbir singh को टिकट मिला है और कई नेता वहां पर जो अपनी तैयारी कर रहे थे अपना स्थान भी बना चुके हैं। अब बड़ी बात यह है कि क्या वो सब rao narbir singh का साथ देंगे? भले ही अनुशासन और संगठन की बात चलती हो तो पार्टी के नेता कार्यकर्ता तो ये भी कहेंगे कि अनुशासन तो उनके लिए भी जरूरी था।
और अनुशासन की डोर में बंधे हुए कार्यकर्ता क्या rao narbir singh की आंख से आंख मिला करके फिर कार्यकर्ताओं के बीच कोई और या मतदाताओं के बीच कोई और संदेश दे पाएंगे? इस समय अगर बादशाहपुर चले जाएं तो बादशाहपुर के अंदर एक ही बात आपको मिलेगी, मैं भी वहाँ गया था और हमारे भी कई सोर्स हैं, कई नज़दीकी लोग हैं जिनसे मेरी टेलीफोनिक बातचीत भी चल रही थी। तो बादशाहपुर के अंदर अभी तो एक इंतज़ार है कि कांग्रेस का कैंडिडेट कौन, दूसरा इंतज़ार एक ये है कि राकेश दौलताबाद की धर्मपत्नी का क्या, वो क्या करेंगे चुनाव में। और सबसे महत्वपूर्ण ये चल रहा है, लोग आंखों आंखों में बात कर रहे हैं कि क्या rao narbir को भगवा दल वालों का पूरा उतना साथ मिल पाएगा। आपको क्या लगता है कि बादशाहपुर की राजनीति क्या होगी? आपको क्या लगता है कि rao narbir singh जो टिकट लेने में आंख दिखाकर कामयाब हो गए, कार्यकर्ताओं के साथ और टिकटार्थियों के साथ उनकी आंख और दिल मिल पाएंगे? और आपको क्या लगता है कि दक्षिण हरियाणा और हरियाणा की सबसे बड़ी विधानसभा कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर चुनाव परिणाम क्या होंगे? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।